रोजाना नए वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफेकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें बांडा जेल रमाकान जहां इस जेल में बंद है और मैं उसके चूटने का इंतजार नहीं कर सकता हूँ जेल ब्रेक करने के लिए जेल का सेक्यूरिटी प्लैन उसका ले आउट सब कुछ हासल करना होगा तो सिर्फ जेल की हाइस्ट अथॉरिटी के पास होगा मतलब जेलर गठराच ठाकुर के पास और जेलर के पास से ये सारी इंफरमेशन सरफ एक ही आदमी हासल कर सकता है कोली इंस्पेक्टर सुधीर कोली गरह विभाग के द्वारा स्पेशल टास्पोर्ट का गठन करने के बाद भी अपराद में कमी नहीं आई है आज सुबद चिल्डरन पाक के पास एक नव युगा की लाश मिली है जिसके गोली मारकर उसकी हत्या की गई है हमारी रिपोर्टर अंजना खटना सल से सीधे हमारे साथ जुड़ रही है अंजना क्या आप बता सकती है कि वहां किस प्रकार की तहकिकात हो रही है जैसा कि आप सब जानते हैं अभी इंवेस्टिकेशन के लिए स्पेशल आप तो जानते हैं ना हमारे हस्बंड जेल के सिकरिटी इंचार्ज है हाँ तभी तो तालाशी ले रहे हैं क्योंकि अगर उनकी निगरानी में कोई जेल से भग गया तो उने जेल दाना है हाई दिया हमारे हस्बंड तो बहुत ही इमानदार और करमत इंसान है रात रात पर यही कंपूटर पर बैढ़ कर काम करते है यह क्या है यह वही है जो टाम आपके पदी देख करते रहते है तातरा तुम्हें तभी तो हम कहें कि जब हमारे पास आते हैं तो इतना थक्य थक्य होए काहे होते है को गई तेलाशी जी हमारी नहीं लीजिएगा बॉस यह गुड़ लुकिंग होना भी एक मुसीवत हर कोई आशिक हो जाते है क्या पता जो आप ढूंड रहे हो हमारे पास हो क्या करूं मुझ से किसी का दिल नहीं तोड़ा जाते है मैं ये यहाँ सब्सक्राइब मैं यहाँ सब्सक्राइब मैं यहाँ यहाँ? हलो, हमेशा गल्लर टाइमपे प्पोन करते हूँ आओ तो, तुम्हें यहाँ क्राइम सीम पर उनना जाएए ना? मैं, मैं यही हूँ? चिल्रिन्स पार्क में तुम मुझे दिखाई दे रहाँ? उन्हें वह सामन, पिंक वाला स्टर पने और बेज जैकेट और गलू जीन्स मुझे तो तुम दिखाई नहीं दे रहे हूँ अच्छा, तुमें मैं नहीं दिखाई दे रहा हूँ यह में तुम्हें आठ दिखा रहा हूं, दिकुए. का नहीं थोड़ा लेफ्र. थोड़ा रॉड़ा रॉड़ा थोड़ा नीचे, ने, इतना नीचे, नहीं, उपर उपर. थोड़ा थोड़ा नीचे. अरे, वेरा आइएू? क्या उपर नीचे कर लिए बाबुजी? बस ये डेट बोडी के पॉकेट में ना हनीमोर रिसॉर्ट का की कार्ड मिला है आप इसे जानते हैं सॉरी मैं इसे नहीं जानता हूँ इसके पास आपके होटल का की कार्ड है मतलब यह ही रहता था हो सकता है बट मैं इहां का मैनेजर हूँ यहां पर रुकने वाले हर गेस्ट को मैं नहीं जानता ये तो हमारी रिसेट्टनिस को मली बता सकती है वैसे आपका एक ओफिसर उससे अल्रेड़ी पूछताच कर रहा है ओफिसर? जी तुम यहां कैसे पॉच्छे? और वो भी हमसे पहले? मैं यही हाशrée पास अचास तुम ने तो कहा था कि तो कमान या तुमे तुमें मरने वाले से जादा मुझ में इंटरस्ते हैं एंटरस्एंड आप जञानती हैं मरने वाले को मैं नहीं मिस्टर नृक है क Украї से कहा था बट मिस्स वर्मा का है, we need to talk to her. वो तो यहां नहीं है. अच्छली टीवी में न्यूस देखने के बाद में उनके कमरे में गई थी. पर वो नहीं नहीं थी और उनका बैगेज भी नहीं था. और उन्होंने चेक आउट भी नहीं किया. And what about the ID? उन्होंने कोई ID वागेरा तो सब्मिट किया होगा, ना? ID तो सिर्फ मिस्स वर्मा ने सब्मिट की थी. अपने मिस्स वर्मा का चेहरा तो देखा ही होगा. Sorry, उनका चेहरा cover था तो मैं देख नहीं पाई. Anyway, आपको मिस्स वर्मा के बारे में कोई information मिले या कुछ भी यादा है, हमें ज़रूर बता देखा हूँ. क्या, मैं एक question पूछ सकता हूँ? Yeah, sure. यही पूछोगे ना, कि अगर मैं रूम बुप करूँगा तो कितना चार्ज करेंगी, डिस्काउंट मिलेगा या ने, राइट? Nonsense. मैं यह पूछना चाहता था, कि I know यह रहनीमून रिजॉर्ट है और यहां पे सिर्फ हानीमून अजाथ है. लेकिन, suppose, अगर मुझ जैसा कोई अकेले हाँ है, तो क्या उसे कंपनी प्रवाइट की जाएगा? Of course. अगर आप जैसा यहां कोई आएगा, तो तो डेफिनिटली कंपनी मिलेगा. Thank you so much. Disgusting. What? तुम अपनी अची प्राक्टिस कभी ने छोड़ोगे, ना? Oh come on, तुमने देखा मैंने कितनी smartly find out किया, कि अंदर प्रॉसिट्यूशन का धंदा चलता है? जरूरी नहीं है वो लड़की Mrs. Aman Varma हो, वैसे तुम्हें कोई Mrs. Aman Varma मिलने नहीं वादी. Hello? मास वासनी. Mr. Aman Varma की वाइफ. Mrs. Aman Varma का राण? अंदर. इन तीनों में से Mrs. Aman Varma कौन है? तीनों. Hi, I'm Saakshi Ranjan. आप? मेरा नाम Shaya Narayan है. आप Aman Varma की वाइफ है? जी नहीं. मेरा हस्बन का नाम अधिते नारायन. आसिफ शेख है. अविनाष तारस्वत. अधि कब हुई ती आपकी? दो साल पहले. छे मेने पहले. पूरे ग्याना मेने और पच्छिस तिन हो चुके हैं. लव मैरेज थी हमारी. बहुत प्यार करते थे वो मुझे. उन्होंने मुझे बोला था कि उन्हें कुछ नहीं चाहिए. ना तिलक, ना दहेज, और ना कोई फिजूल खर्ची. कुछ दो तिन महीने हमने साथ में बिताया होंगी. वो मेरी लाइफ का सबसे खुबसूरत ताइम था. उन तीन महीनों में जितना प्यार उन्होंने मुझे दिया है, कोई किसी को पूरे जिन्दगी में नहीं दे सकता. सर सब कुछ अच्छा चल रहा था. पर एक दिन अचानक वो मुझे छोड़ के चला गया. अगर वो आपसे इतना प्यार करते थे तो आपको छोड़ कर क्यों गया? मजबूरी थी उनकी. कुछ खतरनाक लोग उनके पीछे पड़े थे, जो उन्हें जान से मारना चाहते थे. वो मेरी जान खत्रे में नहीं डालना चाहते थे. इसलिए एक रात उन्होंने चिठी में सब कुछ लेग दिया. एंडी लेव. तो वो साथ में क्या कुछ लेकर गय थे? जूलरी, रुपया, एंइटिंग? नो, ना थिए, कुछ भी नहीं. था ही क्या हमारे पास? नहीं सर्व, जो थोड़ी बहुत इमिटेशन ज्वेलरी थी, वो मुझे अविनाश ने दी थी. आम सॉरी, लेकिन हमी जो डेट बोडी मिली है, वो अमन वर्माद. वो जरूर उन से बचने के लिए आइजिनटिटी चेंज करके रह रहे होंगे. वो कहते थे, बहुत खतरनाक लोग हैं, और उना नहीं मार दिया उसे. क्या आपको कोई आइडिया है कि उनकी और भी बीविया थी? नहीं, नहीं, आसिफ ऐसा नहीं कर सकते है. कौन आसिफ? मेरा पती है को अभी नाश नहीं है? कोई अभी नाश है? तुमेहीं कर दो, उनमेरा पती है, तुमेहीं आपके है. अट आप, उसने आप तीनों से शादी की अलग अलग नाम से अलग अलग वक्त पर. लेकिन छोड़कर जाते वग एक ही कहानी सुनाई ताकि ना तो आप उसे ढूंडे और ना पुलिस में कम्प्लेन करें अब ती नमबस तापस में डिसाइड कर लिजे कि वो स्मॉर्टम के बाद पार्डी को लेके जाएगा सॉर्री, मैं नहीं जानती उसे हमारे लिए तो वो जहन्नुम में ही जाएगा आइ तिंक मुझे आप लोगों कोई बता देनी चाहिए कुछ दो महने पहले की बात है मेरी कजन ने मुझे एक बीवीडी भिजवाई थी उसका कहना था कि उस डिवीडी मेरे और अधिते के कुछ प्राइवेट और इंतिमेट वीडियोस है प्लीज आप आप इस डिवीडी को अकेले में देखियेगा याए प्लीज़ वाई ने कॉनसा गुना किया है ओ, देशी पॉण्ड, इसकी बहुत बड़ी मार्केटिटियन जिवेड़े तोम देखते हो यह पॉण्ड कॉन्नी देखता है क्या चाहिए, कितना चाहिए पूरा चाहिए, सब कुछ पूरी फुटेज के साथ मैंने कुछ नहीं किया और मॉफ आपने हो कुछ मागेगा, मागेगा चल चल ले जाओ इसे चलो सुधीर कॉली स्पीकिंग यह लाइटिंग भी कितना बुरी है न इतनी डाक है कुछ दिखता ही नहीं है यह तुम क्या दिखता है वही जो तुम दिखता है अचली हम दोनों को साथ में देखना चाहिए अचली है अचली है अचली है अचली है अचली हमें और भी कोई क्लिप्स देख लेनी चाहिए जिसमें अमन वर्मा यह जो भी उसका नाम है नजर आजाए मैंने चेक की है नोट अचली है बट एक दजन से जादा क्लिप में वो है एवरी टाइम वित अन्यू प्राइड अचली है तो यह चक्कर है अमन वर्मा इसलिए लडकी उसे शादी करता था ताके उनके साथ पॉन शूट कर सको अरशाद इस बार इस नहीं लडकी को यह पता चल गया और इसने अमन वर्मा को ही खतम कर गया इसमिन्स वो अमन वर्मा हमारी प्राइम सस्पेक्ट है जिसे किसी नहीं नहीं देखा इससे तुम्हारी हेल्प हो गी या नहीं बट इस ओके, क्या मिला तुम्हाँ मुझे देखने से तो यह तुम्हारी लग रहे है नो वेज, इतना छोटा साइज और मेरा चाहो तो चेक कर सकते किलारी है, दन्ने से शिकारी है बॉस में यह नहीं कहता कि पॉंड एकना ची बात है पर अगर मैंने उस जेलर गजेंदर ठाकुर का पॉंड कलेक्शन नहीं देखा उता तो मुझे कभी पता नहीं चलता कि वो पॉंड यहां इस होटेल में शूट किया गया है उठाओ, उठाओ, उठाओ क्या कर रहा हो तुम तुम यह को कुछ समझ में नहीं आता है अग्या अरे मैं जानता यह अमल वर्मा कॉन है यह असलम कॉन है यह आदरती कॉन है मुझे तो फुटेज मिलती थी मैं उसको एडिट करता था उसकी पिक्चेर बनाकर उसकी सीडी बनाकर मार्केट में बेचता था बस? पुटिज कहा थे मैं पीटी दूम को मेरे बहुत सारे सोसे हैं फुटल्स हैं, इटेनिट पार्लर है, मैसाज पार्लर भी है स्पेशली वो हनीमून वाला फुटिज कहां से मिलता था फुटिज कहा है पुटिज कहा है पुंसी फुटिज वो ही जो तो पॉन मार्केट में बेच के पैसे कमाता है अमन बर्मा, अधित्या नारायन, उर्फ असिव शेक की फुटिज वो अपनी हर वाइफ के साथ हनीमून यही मनाता था था ना देखे, आप लोग क्या बोल रहे हैं मुझे नहीं पता मैं आपके ऑफिसर को पहले ही बता चुका हूँ कि मैं किसी भी तरी की फुटिज के बार बे, कुछ भी नहीं जानता ऑफिसर, अगें? हाँ, यह रहे तुम यह क्या वर्यों हो? आप, आप वस बोर्किन आपकेस कोमल देश्प्शनिस्ट यहाँ पर कमरों में जितने भी हिटन कैमरा हैं उन्सब की वाय इस रूम में आती है और इस दीवार के पीछ जाकर काया बुदर I have a hunch मरवर के टाइम की फुटेज नहीं है पीवी पे निउस देखने के बाद सबसे पहले आके मैंने फुटेज चेक की थी लेकिन कुछ भी नहीं मिला मुझे लगता है कि खिलर ने सारी फुटेज इरेज कर दी है too हो सक्था तुमने ही अमन्वर्मा को माँ रहा हो तुमने फुटेज भी रेच कर दी मैं अखलेश को क्यों मारूंगा वो मेरा стар था स्परस्टार अखलेश कौन है वही अमन्वर्मा उसी का नाम अखलेश था वो अलग अलग गाउं और शेरों से सुन्दर सुन्दर लड़कियां पटाके लिगे आता था उसी की वज़ा से हमारा धंदा चल रहा था फिर मैं उसका मडर करकर अपना धंदा चॉपट क्यों करूंगा ख्यूवन ने पुंचे रेस कě तो वो जानता है रिकॉर्डिंग सब्सक्राइब ओ सकता है आमन वर्मा को यह लायत है उसका शिकन करने क्लिए उस लडगी ने अमन वर्मा का शिकन भी कि ऐख दो dooly इसे उप्रेड जब रारी प्रोग्म सब्सक्राइब करक्क्राइब इस से उप्ग्रेड और लेटे शॉफ्वरे वनन अपर बादेट एफ़्याइब काफी शॉफ्या फिर सॉफ्ट्वर्वेर् मैंक वी काफी हर्ड लिए नदेजियर वाजिन 6.0 और यह और आग्ट चैक? यह उप्छोड अजय दो गो वेसे सरफ एकी हट्ड़ड़की फुटेज रिक आवर हुई है बाकी सारी फाइल्स उन्रीड़बल और करप्ट सरफ एकी क्लिप मिलिया वेसे सरफ एकी हाट्ड़की फुटेज रिकावर हुई है रहा अब लेगें और जूम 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 है लेगें पेसातों बहुत कमा आवगें बात पैसा कमा है ना प्लस करों पीस करों उसस भी जादा वाँ वाँ कैस्में था ने ने बैंक्ड़न वो भी ऑफ्शोर बैंक्ड़न मतलब एक फेक पास्पूर्ट जैसे मोका मेला तो छोड़ के भाग जाओ लेकिन मोका कैसे मिलेगा यह मेरा बैंक्ड़न नंबर है चल्दी स्वें आज करोड़ ट्रांसर करता है यहाँ से निकलने की गारंटी मेरी करता है तो तुम भी एक करप काउप ही निकले कितने रूपय में बेचा तुमने अपने अपको तुमने अपने आपको सुनने वो कितने श्मा पत्लों नोगा एक एसे क्रिमिनील को पुलिसका से भगाना जो अक्शलि एक मॉड़र का प्राइम सस्पक्त है यह देखिए। लेकिन उस प्राइम सस्पेक्ट के खिलाफ हमारे पस कोई थो सबूत नहीं है। बड़ अब अब वो खोद हमें वह तक ले जाएगा। यह देख। यह पता किया। जीपेस टैकिंड़ाइस। अमने वो प्रीविएस केस में उचिया था कि मैंने उसके कोट पे लगा दिया। अब जहां भी वो जाएगा। हमें पता चल जाएगा। जाएगा। ज़ोड़ दो याँ, मैरे कुछ नहीं किया। रिलेक्स प्रीविशा, रिलेक्स। रिलेक्स। मैं तुमें हट नहीं करूँगा। पुलिस कुमारी तलाश कर रही है। तुमने गीया। चड़ों का मन वर्मा का खुन तुमने कीया। चड़ों के। लीवा, हमें पता है उसका खुन तुमने किया। लेकिन क्यों ये समझ में नहीं आ रहे है। मैं बताते ह। इस लड़की प्रतिश्या के लिए उनकी अखिलेश उसके साथ एक पॉन्ड फिल्म बनाना चाहते। इसलिए तुमने उसे शूट कर दी। क्यों? सही का ना मैंने? पर कई आपका दिल तु नहीं अगर? शायद इभी आप इसके साथ भानी मून बनाने का प्लान करें। मैं बक्वास कर रहे हो! बेटी है मेरी? मेटा तुम बहुत छोटी थी जब तुम्हें गाउं छोड़े आया था। लेकिन मैं तुम लोगों की खैर ख़वर लेता रहता था। तुम्हारे फेस्बुक और इंस्टाग्राम में मैंने तुम्हारे पिच्चर भी देखे थे। ज़े जब मैने अखलेश के साथ तुम्हें देखा तुम्हें पहचान गया था। बेटा तुम नहीं जांती.. वह कमीना तुम्हारी पॉन की बलाकर बेचना चाहता था। वह हरामजादा तुम्हारी जन्दगी बरबाद करदेना चाहता था, इसलिए… इसलिए मेरा अपनी आंखों के सामने मैं अपनी बेटी की जिंदगी कैसे बरबाद हुते हुए देख सकता था मेरी माँ ने कहा था कि मेरा बाप मर चुका है और मेरी माँ जूट नहीं बोलती तुम्हें कैसे बता लोहिया ने खून किया था तुका मारा था ने एक्चली वो फुटिज में जो लड़की थी न उसके गले पे तीन स्टार्स थे और लोहिया के कमरे में पत्युशा की जो फोटोग्राप थी जो इसने एक सोशल वेबसाइक ते डाउनलूड की थी मैंने देखा उसके गले पे तीन स्टार्स थे तुम्हारी जैसी गंदी नजर सबकी नहीं है ना तुम यह बता तुमने किसे तुक्का मारा मैं तुक्का नहीं मारती ह। स्वीट का एक्स्टर्नल दर्वाजा थी खुला था और वो चाबी और नहीं हो सकती ह। वो सिफ मानेजर के पास होती है वाव वहीं तुम्हें जाना चाहता हूँ, एक दिन जेल पहुच जाओगे, वहीं तुम्हें जाना चाहता हूँ, जेल. तुम्हें तुम्हें ने मेरा एक बहुत बड़ा प्रोब्म सॉल्फ कर लिया। जेल, जहां जाने के लिए मैं कब से रास्ता तलाश राता। मगर भूल गया भी कि वहां जाने के लिए सबसे आसान शॉर्टकट एक ही है, कौन है, जिसका मैं मास्टर हूँ.